चलिए देखिए क्रॉशेट से डोरी किस तरीके से बनाई जाती है वो मैं आपको इसमें बताने जा रही हूँ। आपने क्या करना है, दो गोले इस तरीके से, एक बड़ा हो या जो भी हो, यहाँ पे आपने उतना गोला रखना है जितना कि आपने जो है आपका यूज़ होएगा उतना रखिएगा। और उसके साथ आपको क्रोशेट चाहिए। अब ऊन से बना रही हूँ तो ऑब्वियसली 5.5 mm का क्रोशेट ले रही हूँ, आप इसे पतला भी ले सकते हैं। अब देखिए करना क्या है, ये दो गोले हैं, इनमें से सेंटर पॉइंट जो मैंने लिया, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं चाहिए इसलिए मेरे को इतना चाहिए, तो मैंने ये साइड इतना ही रखा है। यहाँ से देखेंगे, ध्यान से देखिएगा कि करूँगी क्या। ये लिया, इसे आपने ऐसे मोड़ दिया, मोड़ने के बाद यहाँ से ये देख रहे हैं आप, ऐसे लिया, इसे पकड़ा और एक फंदा ऐसे निकाल दिया। तो आपका ये वाला फंदा ऐसे आ गया, स्टिच आ गया। अब करना कैसे है, इस वाले को तो आप उंगली में लपेटेंगे ऐसे, और ये जो नीचे आपको धागा दिख रहा है इसको इस पे से ऐसे चढ़ाएंगे। ये देख रहे हैं आप, ये चढ़ाया आपने और इसमें से ऐसे निकाला, दोनों में से निकाला। ये नीचे है, ये आपका ऊपर है। देखिए ये वाला फंदा आपका, ये जो धागा है ये ऊपर नीचे हो रहा है, ये नहीं होगा, इससे टाइट होगा। देखिए ऐसे किया आपने, इसे पकड़ेंगे। अब ये जो फंदा है, ये जो धागा है, इसे आपने इसके ऊपर से ऐसे डालना है। ये देखिए ये डाला, इस वाले को लिया और दोनों में से निकाल लिया। देखिए ये लिया ऐसे, इस तरीके से, ये लिया और दोनों में से निकाल लिया, ऐसे लिया, दोनों में से निकाल लिया। ये देखिए ये लिया ऐसे, इस तरीके से, ये धागा लिया और दोनों में से ऐसे निकाल लिया। तो देखिए जिस तरीके जितनी भी लंबी आपको डोरी चाहिए आप इस तरीके से डोरी जो है बना सकते हैं क्रोशेट से। ये देखिए और बहुत जल्दी बनती है, बहुत आसानी से बनती है। ये देखेंगे, जस्ट ध्यान रखिएगा धागे का, क्योंकि धागा अगर बीच में टूट गया या कम हो गया तो आपको गांठ लगानी पड़ेगी, तो वो सही नहीं रहता है फिर। ये देखेंगे आप, ये देखिए आप बहुत तेज़ी से इसे कर सकते हैं। अभी मैं दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए ये है, ऐसे लिया इस तरीके से, ये लिया और इसमें से निकाल लिया, ये लिया ऐसे, इसमें से निकाल लिया। तो ये डोरी आप किसी पे भी बना सकते हो, बहुत जल्दी बन जाती है और सही रहती है। बेसिकली ये बहुत आ, अच्छी रहती है, जल्दी से खुलती नहीं, ढीली नहीं होती, टाइट नहीं होती इस तरीके से, या जल्दी से टूटती नहीं है। तो ये देखेंगे आप, ये देखिए इस तरीके से जो है आपकी ये डोरी बनती हुई इसमें जाएगी। अब जितनी लंबी चाहिए आप उतनी लंबी से ऐसे करके बना सकते हैं। ये देखिए अब ये देखिए, जब आप लास्ट में आ गए, जब आपने इसे बंद करना है तो किस तरीके से करना है, ध्यान से देखिएगा। ये किया आपने ऐसे और यहाँ से लिया इस तरीके से, ये धागा है और ये इसमें डाल के इसमें से दोनों में से ऐसे निकाल दिया, ये आपने खींच लिया। ये देखिए, ये ये देख रहे हैं आप। अब आप यहाँ से भी उतना ही काटेंगे इसे और इन दोनों को जो है आपने ऐसे करके जोड़ देना है। तो यहाँ से काटिएगा इस तरीके से और ये आपस में ऐसे गांठ बांधिएगा। गांठ इसलिए बांधनी है कि ताकि यहाँ से खुले ना। तो देखिए, जितनी भी लंबी आपको ये डोरी चाहिए होती है आप उतनी लंबी इससे बना सकते हैं। आप ये देखेंगे, देखिए स्ट्रेचेबल है डोरी और बहुत सुंदर लगती है, बहुत खूबसूरत लगती है, ये देखेंगे। तो चलिए फिर बनाइए, और अगर कोई क्वेश्चन है इसके रिगार्डिंग तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.